चाहे किसान हो चाहे मजदूर हो चाहे नौजवान बेरोजगार हो या बिहार का गरीब हो बिहार की जनता ने तै कर लिया है कि इस बार परिवर्तन हो करके रहेगा पंदरा साल तक इन लोगों ने जनता का शोशन करने का काम किया मजदूर को अपमानित करने का काम किया है 40 लाख मजदूरों को जो सुप्रीम कोट कहने के बाद भी लोगों ने रोजगार नहीं दिया कई नौकरिया जो है रिक्त परी रह गई कई पदे जो है रिक्त परी रह गई नौजवानों को रोजगार नहीं दिया रोजगार के लिए सिक्षा के लिए चिकित्सा के लिए लोगों ने जो पलाइन किया है लोगों में भाड़ी आकरोश है हर चार घंटे पे जो मडर हो रह है रेप हो रहा है उसका जवाब law and order को लेकर करके जो है नितीश कुमार जी को NDA की सरकार को देना पड़ेगा बिहार को विशेश राज का दर्जा क्यों नहीं मिला विशेश पैकेज क्यों नहीं मिला अभी सेंटरल की कोई टीम तक आ करके कोई पूशने वाला नहीं रहा देखने वाला नहीं रहा चाहें मजदूर हो किसान हो नौजवान हो गरीब हो बाड़ पीरित हो हर कोई जो है सरकार से चुटकारा चाहता है और हमें चुनाओ आयूक के फैसला का हम लोग स्वागत करते हैं हम लोग निश्चिंत हैं क्योंकि जनता ने इस बार मूड बना लिया है हमारे पार्टी के पददिकारी हों कारेकरता हों नेता हों बुलंदी के साथ जो है इन सभी संप्रदाइक शक्तियों का और जिन्होंने गरीबों का शोशन किया हैं उनको इस बार चुनौती ही नहीं द दोनों है क्यों थे अपकी लड़ाई किस से बीजेपी से देखें कि गरवंधन में एंडी ए और यह लडाई में जनतादल उनाइट का कोई मतला भी नहीं है हमारी लडाई जो सीध्य है वह बीजेपी के साथ है जनतादल युनाइटेट का तो नितीज जी का क्रेडिबिलिटी को ले करके विश्वशनित्या को ले करके अगर बात की जाए तो कभी इधर कभी उधर चार साल में चार सरकार देखने को मिला कड़बंधन 2015 में जो हुआ था हम लोग चुनाओ जीत करके आए लेकिन जिस व्यक्ति ने जनादेश का अपमान किया चंता जिन्होंने जनादेश दिया था महागडबंधन को वो इसी वक्त का इंतजार कर रही थी और ये वक्त आ चुका है नितीश कुमार जी ने जो ठगने का काम किया जनादेश का अपमानित करने का काम किया आप देखेंगे स्रआजन घुतालाह साठ साथ घुटाले में लगड़ आर्भो खडबो रुपया का लूट हुआ लेकिन किसी भी अधिकारियों नेता पे या॥ किसी भी मंत्रियों पर करवाई नहीं की गई क्यों नहीं हुई यह नितीश कुमार जी क्योंकि भरष्टाचार के भीश में पितामा है हाँ बीजेपी में हैं डर और लालच के कारण इन्होंने पल्टी मारी थी लेकिन जनता बिहार की जागरुख है समाजिक और आजिंतिक रूप से जागरुख है एक चाल को यह पहचानती है करने का काम किया चाहे सरकारी करमचारियों पर लाठी इन्होंने तावर तोर जो किया है आप बताई करोना महामारी में बार के वक्त 140 दिनों से यह गायब रहे अब तक नहीं निकल पा रहे तो नितीज जी की विदाई तै है एंडिये इस बार बुरी तरीके से हारेगी और इस बार हमारी जो गड़बंदन है महागडबंदन इसकी सरकार बनना तै है यह जंता ने मूड बना लिया आपके विरोधी जो है वो सवाल यह कर रहे हैं कि महागडबंदन अब बचा कहा जीतन रामान जी चले जा चुके हैं उपेंद्र कुश्वाहावी लगतार उन्होंने कल कहा कि उनको आपके नित्रित पर भरोसा नहीं है तो दो पार्टियां बच रही है आप और कॉंग्रे ला चाहती है पटाविए जिस वेक्ति ने डीने का गाली दिया आज वो बिहार प्राइड की बात कर रहे हैं और जिसको डिने का गाली मिला आज उन्होंने गुटने टेक दिए जिससे हाथ मिलाने में कतर आते थे जिसका थाली खीचने का काम किया आज अपना चेहरा छोड करके प्रधान मंत्री के चेहरे पर चुनाओं लड़ना चाहते हैं नितीश कुमार जी आपको मुद्दे से हम भटकने नहीं देंगे आपको मुद्दा पर और अजंडा पर बताई एक कितने रोजगार आपने दिये क्यों बिहार में जो है बेरोजगारी दर्द 46.6 रह गया क्यों जो है पलाइन जो है लगबग 50 फीसिदी हो गया हर बिहार का दूसरा परिवार जो है पलाइन करने को मजबूर है यह पूरा विवस्था बार हो गया पूल पुलिया जो बनता है घुटाले का खेल होता है खितार जो है बच्यों के साथ बलतकार के मामले न्युक्त भी कहां करा है बिहार में अपराद जो है वह बढ़ा है हमारी तुल्ला अगर कर ले हम भी सरकार में हम डिप्टी सीम्स थे 2015 से जो 18 महींने हम सरकार में नहीं या उसके बाद NDA BJP और जेडियू की जो सरकार रही आप राद की तुल्ला आप कर ले, लॉय और्डर की तुल्ला कर ले, हर एक मोर्चे पर नितीश कुमार जी फेल रहे हैं, और नितीश कुमार जी का चहरा जो है वो बासी हो चुका है. हैं तो यह भी होटर को आप लारे थे थगने का काम किया है आप अप देखते हैं जब महागडबंधन को इन्होंने ठखने का काम किया नितीश कुमार जी जाकर कि विचार धारा नितीश कुमार जी की तो उसलिए ये सवाल जनता जो है अंतरात्मा कहां गी नितीश कुमार जी जब बालिकागरी कांड हुआ था अपने जो चहेतों को बचाने का काम कर रहे थे उन लोगों को जो अपरादी छवी के लोग है जोने बच्चियों के साथ उन्होंने बोला कि मुझे मालूम नहीं जो भी हो उसको लेकर जो लोजपा है काफी दुखी आहाथ है कि बताए नितीश कुमार जी को यह नहीं मालूम है कि सबको मालूम है कि चिराक राम बिलाजी आइसु में है उपर से जिस तरीके से जेडियू और लोजपा के बीच मे बैसा बैसी यह जो किए हो रहा है उसको आप कैसे देखना है ते नितीश कुमार जी की राजनीती किसी से हमदर्दी उनको नहीं रहती है उनकी हमदर्दी बस उसी से कि जो उनको सत्ता में ले आए कुर्सी का प्यार है उनका ना कोई विचारधारा ना कोई नीती ना कोई स सबाहो या सरकों पर हो एक मुद्दा किसी भी मुद्दे पर नितीश कुमार जी आ जाए हमारे साथ बहस कर ले हम तैयार है यह शुशील मोदी जी यह लोग अपराधियों के सामने हाँ जोड़ करके गिर गिराएं कि अपराधियों छोड़ दीजे पित्रप्रक्ष का महीना ह हैं उसके बाद पट्टा में जब जल जमा हुआ तो हापन प्रेंट करके भाग रहे थे और अभी जो पलाइन हुआ इन लोगों ने जितने मजदूरों को गालियां देने का काम किया अपराधि तक बता दिया मजदूरों को तो हम तो यह कहना चाहते हैं जो पलाइन हो रहा हैं मुझे खुसी है कि समय आया है जहां जनता अपने मत का प्रयोग करके इन बैमानों को हराने का काम करें नहीं अब हमारी हमारी कोई बाचीत किसी से चल रही हैं लगतार चाहे करोना हो महामारी हो मजदूर की बात हो या बाड़ पीरतों की बात हो या किसानों की बात हो कि बात हो हम जनता के बीच जनता से हम सनवाद कर रहे हैं जनता हमारे साथ है और हमें पूरा विश्वास है कि इस बार हमारी जीत तैय है और एंडिया का सफाया अंतिम सवाल क्या यादर महागटवंदन के मुखमंतरी होंगे यह जिस तरीके से आप दावा कर रहे हैं कि इस बार जनता ने मूट बना लिया है तो हम अगली वार एगले दिनों की बात है अब तो चुनाव का रिजल्ट भी दस तारीक को आदने माला है होगा तब उस पर बहुत सारे ऐसे पार्टी भी खरी हो गई है जो जो आपका वोट बैंक है उस पर कहीं नहीं होने वाला है तैसे लोगों को कैसे अप्टेकल करेंगा देखें जनता होश्यार ऐसे ऐसे लोगों ने डिल्ली में भी चुनाव लड़ा ज्हारकन में भी चु तो उसलिए जनता तो सब चीज देख रही है काड़ खाने से ले करके रोजगार जो है इन लोगों ने छीनने का काम किया लेकिन पर पास 15 साल बनाम 15 साल उसके अलावा बहुत कुछ नहीं वो लोग कह रहे हैं जो भी बात करते हैं तो कैसे देख रहे हैं कि देखे बिहार क कि जनता सब समझ दिये हैं कि यह एक प्रपागेंडा चला करके मूल अजंडों से मूल मुद्दों से भटका नहीं सकते हम लोग इनको घंचीट के वहीं लाएंगे 15 साल से बिहार के मुकमुंतरिय क्या मिला बिहार के लोग और गरीब हो गया पलायन और बढ़ गया कोना महामारी में आर्थिक जो संकट आया है इसे कैसे निप्टेंगे अब तक नहीं बताया है क्या ब्लूपरिंट है जो साथ निश्चे जो महागडबंदर का योजना था उसी को लेकर के चल रहे हैं तो नितीश कुमार जी को जनता अच्छे से पहचानती है हम लोग यू सरकार बनेगी जितने भी रिक्थ पदें हैं पहला कैबिनेट में अब हम लोग ब्लूपरिंट किया है वह जल्ल से जल्ल जो होगा वह जनता के सामने हम लोग पेश करेगी एक सवाल और आपसे अंतिम है, कई वार पूछ कर अंतिम, क्या जो 15 साल में आपके शक्ता में, जो कुछ भी गरवरिया हुई है, तो क्या उसके लिए आप किसी उससमें लालु यादव लगते थे, पिछले वार जब तुनाओ लगते तो लालु यादव के पुत्र होने के न आकरे पे अगर बात करेंगे, NCRB कहीं आकरा लिए लिजे, तो अगर ये कता कते था, अगर वो जंगल राज था, तो ये तो राक्षस राज है, पहली बात, दूसरी बात किसके चहरे पे, नहीं चहरे पे, लालु जी जनता के नेता हैं, गरीबों के नेता हैं, और हम इतना एक अश्पश ज़रूर कर दें कि जब ये हमारे सवाल का जवाब नहीं दे पाते हैं, क्यों ने इनके पास कोई उत्तरत, है कि जनता को जवाब चाहिए ना आप कोई भी बात कीज़ेगा पुरानी बाते कीज़ेगा कौन जमाने की बाते किज़ेगा तो वह बासीपन्नों की बाते हैं आगे बिहार का भविश क्या से सुध disturbance को इंसतर के स्वैंगे लोगों को इन सारे मुद्दों पर बात होनी चाहिए और हम लोगों के पास विजन हैं, हम लोगों के पास पूरा ब्लूपरिंट है, हम लोग काम पर विश्वास करते हैं और हम लोग जो है इस बर जनता पर हमारा पूरा भरुसा है और जनता ने मूड बना लिया है कि इस बर इंडिये का सफाया होगा और हमारी सरकार तैह